आज आप और हम भले ही उस हमले को भूल जाएं, लेकिन कश्मीर के आम लोगों के लिए उसे भुलाना नामुमकिन है। 6 जनवरी को जम्मू के Srinagar में हुए ग्रेनेड हमले ने शहर को हिलाकर रख दिया था। इस हमले में 2 नागरिकों की जान चली गई और कई लोग घायल भी हुए थे, जिसका आक्रोश वहां के लोगों में साफ दिखाई पड़ रहा है। ग्रेनेड हमले का विरोध करने कश्मीरी बीते सोमवार को एक साथ नजर आए। 3 दशकों में ऐसा पहली बार था जब सभी क्षेत्रों के कश्मीरियों ने हमले का एक साथ विरोध किया। एक घंटे से ज्यादा समय तक जारी कैंडल लाइट विरोध कश्मीरी घाटी में एक अलग तरह का प्रदर्शन था। युवाओं से लेकर औरतों के हाथों में भी जलती हुई मशालें नजर आई। बता दें कि समाज के विभिन्न वर्गों के करोड़ों नागरिकों ने सोमवार शाम लाल चौक पर कैंडल मार्च निकाला और बाद में घंटाघर के पास फुटपाथ पर धरना दिया और आतंकी हमले के पीड़ितों के साथ एकजुटता प्रदर्शित की। प्रदर्शनकारियों ने आतंकवाद के खिलाफ नारे लगाए, साथ ही हाथों में तख्तियां लिए हुए दिखाई दिए, जिस पर लिखा था, आखिर कब तक, स्टॉप सिविलियन किलिंग। वहीं तिरंगा लिए कुछ लोगों ने कहा कि उन्होंने दोषियों के लिए सजा की मांग की है।
मैं कहूँगा कि एक पाकिस्तान की जो फ्रस्ट्रेशन है और जो स्पॉन्सर्ड टेररिस्ट यहाँ पे उन्होंने प्लांट किए हुए हैं, उनके ज़रिए उनको लगा कि पिछले 3 सालों में जो यहाँ पे पीस प्रिवेल हुआ था, हर टाइम जो उनके वो गलत मंसूबे थे, जब जब उन्होंने ये करने की कोशिश की, हमने उनको फेल कर दिया। हम लोग, हम नौजवान सड़कों पर आए और इस क्राइम को, उनकी दहशतगर्दी को हमने चैलेंज किया। इस फ्रस्ट्रेशन में आके ये जो है सिविलियंस पे अब अटैक करना, ये कहीं पे भी जो है जिहाद नहीं कहलाता है, ये जहालत कहलाता है और इस जहालत से इनको बाज आना चाहिए। जो भी इसमें इन्वॉल्व है, जितने भी लोग इसमें इन्वॉल्व है, उनको कड़ी से कड़ी सज़ा मिलनी चाहिए।
बता दें कि 6 मार्च को हुए उस हमले में 70 साल के एक व्यक्ति की मौके पर ही मौत हो गई थी। वहीं 20 साल की राफिया नाजीर, जो विस्फोट में गंभीर रूप से घायल हुई थी, उन्होंने भी जिंदगी और मौत की लड़ाई खूब लड़ी, लेकिन सोमवार सुबह SMHS अस्पताल में इलाज के दौरान उन्होंने अपना दम तोड़ दिया। Srinagar में रविवार को सुरक्षा बलों के एक दल पर आतंकवादियों ने हमला किया था। इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हो गई और 20 अन्य घायल हुए थे। पुलिस ने ये जानकारी दी थी। पुलिस ने बताया था कि आतंकवादियों ने दोपहर में अमीरा कदल इलाके के सुरक्षा बलों की एक संयुक्त पार्टी पर ग्रेनेड फेंका था। युवाओं और सिविलियंस के द्वारा किए जा रहे Protest से कश्मीर का रूप कितना बदलता है और इनकी आवाज़ कहां तक पहुंचती है, ये काफ़ी अहम है। Bureau report, India head.